नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का STUDY WITH Gyan Prakash के मॉर्निंग न्यूज़ सेशन में। फ्रेंड्स, आज वसंत पंचमी है और मेरी आप सभी के प्रति बहुत सारी शुभकामनाएं हैं। मैं चाहता हूं कि माँ सरस्वती आप सभी के जीवन में ढेर सारा ज्ञान और ढेर सारी सफलताएं लेकर आएं, जिससे आपका भविष्य मंगलमय और उज्जवल बन सके। तो फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज का मॉर्निंग न्यूज़। जैसा कि आपको पता ही है कि आज की तारीख है 10 फ़रवरी 2019 और शुरू करते हैं आज का मॉर्निंग न्यूज़। फ्रेंड्स, सबसे पहले चलते हैं जिस खबर पर, वो खबर जुड़ी हुई है बीएड प्रवेश परीक्षा के लिए। तो आवेदन 11 फरवरी यानी कि कल से शुरू हो रहे हैं और इस बार आयोजक है रुहेलखंड विश्वविद्यालय। तो फ्रेंड्स, सोमवार को वेबसाइट पर फॉर्म उपलब्ध हो जाएंगे। आगामी शैक्षिक सत्र 2019-20 में बीएड कॉलेजों में प्रवेश के लिए इच्छुक अभ्यर्थी इसमें आवेदन करेंगे। शासन ने बीएड एंट्रेंस की जिम्मेदारी रुहेलखंड विश्वविद्यालय को सौंपी है। पिछले कई दिनों से विश्वविद्यालय प्रशासन इसकी तैयारियों में जुटा हुआ था। प्रवेश परीक्षा शुल्क गत वर्ष के समान रखा गया है, यानी कि सामान्य और ओबीसी वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए पंद्रह सौ रुपये और एससी एसटी के लिए सात सौ पचास रुपये शुल्क तय किया गया है। बीएड एंट्रेंस के आवेदन फॉर्म में सामान्य वर्ग के गरीब अभ्यर्थियों के लिए आरक्षण का कॉलम तो रखा गया है, लेकिन अभी तक शासन से आरक्षण लागू करने के संबंध में कोई शासनादेश विश्वविद्यालय को नहीं पहुंचा है। और फ्रेंड्स, इसी के साथ चलते हैं अगली खबर पर। अगली खबर जुड़ी हुई है काशी हिंदू विश्वविद्यालय यानी कि BHU से। शैक्षणिक सत्र 2019-20 के लिए प्रवेश हेतु घोषणा कर दी गई है और आपको बता दें कि विश्वविद्यालय शैक्षणिक सत्र 2019-20 हेतु अपने विभिन्न स्नातक तथा स्नातकोत्तर पाठ्यक्रमों में प्रवेश के लिए अर्ह अभ्यर्थियों से ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित करता है। विभिन्न स्नातक व स्नातकोत्तर पाठ्यक्रमों में प्रवेश के लिए कंप्यूटर आधारित परीक्षा यानी कि सीबीटी देश के 115 शहरों में कराई जाएगी। स्नातक पाठ्यक्रमों की प्रवेश परीक्षा के में अभ्यर्थियों को पेन और पेपर मोड से परीक्षा में बैठने का विकल्प भी देश के 45 शहरों में होगा। यानी कि आप चाहें तो ऑनलाइन यानी कि सीबीटी या फिर ऑफलाइन यानी कि ओएमआर सीट, दोनों में से किसी भी मोड के माध्यम से इस प्रवेश परीक्षा में आप शामिल हो सकेंगे। पाठ्यक्रमों का विवरण, आवेदन पत्र, प्रवेश परीक्षा की तिथियां तथा अन्य संबंधित आवश्यक सूचनाएं विश्वविद्यालय के प्रवेश परीक्षा पोर्टल BHU online dot in पर दिनांक 10 फरवरी यानी कि आज से उपलब्ध रहेंगी। और फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता ही है कि इसमें ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि रखी गई है 9 मार्च 2019। और सारी सूचनाएं बहुत जल्द ही STUDY WITH Gyan Prakash के इस वेब मतलब कि यूट्यूब चैनल पर भी उपलब्ध रहेंगी। हालांकि अगर आप चाहें तो ब्रोशर को BHU online dot in से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। कांस्टेबल जीडी की लिखित परीक्षा में बढ़े 5 गुना अभ्यर्थी। न्यूज है कि एसएससी यानी कि कर्मचारी चयन आयोग की ओर से केंद्रीय सुरक्षा बलों में सिपाही भर्ती की लिखित परीक्षा में कभी तीन से साढ़े तीन लाख अभ्यर्थी शामिल हुआ करते थे, लेकिन 11 से हो रही परीक्षा में एसएससी मध्य क्षेत्र के अंतर्गत यूपी और बिहार में इसके करीब पाँच गुना यानी कि चौदह दशमलव सात आठ लाख अभ्यर्थी शामिल हो रहे हैं। अभ्यर्थियों का बड़ा आंकड़ा उस बदली हुई व्यवस्था के कारण है जिसमें फिजिकल टेस्ट को लिखित परीक्षा के बाद कराए जाने की योजना बनाई गई है। एसएससी की ओर से सिपाही भर्ती 2018 की लिखित परीक्षा यूपी और बिहार के 18 जिलों में तीन पालियों में कराई जाएगी। शुरुआत 11 फरवरी से हो रही है। परीक्षाएं 11 मार्च तक चलेंगी। इसमें चौवन हजार नौ सौ तिरपन रिक्तियों के सापेक्ष देश भर में तिरपन लाख अभ्यर्थी शामिल हो रहे हैं, जिसमें केवल मध्य क्षेत्र में ही चौदह लाख अठहत्तर हजार दो सौ अभ्यर्थी इसमें शामिल रहेंगे। एसएससी की ओर से इससे पहले भी कांस्टेबल जीडी भर्ती की लिखित परीक्षा होती रही है, लेकिन उसमें तीन साढ़े तीन लाख अभ्यर्थी शामिल होते थे। इस बार क्योंकि फिजिकल टेस्ट बाद में होना है, इसलिए ये संख्या बहुत अधिक बढ़ गई है। तो फ्रेंड्स, अब बात करते हैं असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती परीक्षा के बारे में। तो जैसा कि आपको पता है कि इसके लिए एक कमेटी का गठन कर दिया गया है और 11 फरवरी तक इसमें सारे साक्ष्य उपलब्ध कराने के लिए कहा गया था। तो बहुत सारे अभ्यर्थी पहुंचे हैं साक्ष्य देने के लिए। लखनऊ, वाराणसी और अन्य जिलों से भी बड़ी संख्या में अभ्यर्थी आयोग पहुंचे और उन्होंने हलफनामे के साथ साक्ष्य प्रस्तुत किए हैं। 11 फरवरी के बाद इन साक्ष्यों की पड़ताल शुरू की जाएगी। आयोग ने भी 12 जनवरी को ही प्रवेश परीक्षा की उत्तर कुंजी अब तक जारी नहीं की है। जांच रिपोर्ट आने के बाद ही उत्तर कुंजी पर कोई निर्णय लिया जाएगा। हालांकि यहां पर आपको बता दें कि दो चरणों की परीक्षा को लेकर जिनकी उत्तर कुंजी जारी हो चुकी है, अब तक करीब 3000 आपत्तियां दर्ज हो चुकी हैं। कल यानी कि 11 फरवरी तक जो भी अभ्यर्थी चाहें वो साक्ष्यों के साथ अपने कंप्लेन को, यानी कि जो तीसरे चरण की परीक्षा हुई थी 12 जनवरी को, उस पर अगर उन्हें पेपर लीक से संबंधित कोई सूचना देनी है तो वो इलाहाबाद जाकर आयोग में अपनी सारी सूचनाएं दे सकते हैं। फ्रेंड्स, इसी के साथ पीएनपी पर छात्रों का धरना जारी, यानी कि उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में पेपर आउट होने के आरोप में परीक्षा रद्द कराने की मांग को लेकर प्रतियोगी छात्रों का धरना प्रदर्शन परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय पर लगातार तैंतीसवें दिन शनिवार को भी जारी रहा। छात्रों ने आरोप लगाया कि सरकार खुद भर्ती फंसाए रखना चाहती है। और फ्रेंड्स, इसी के साथ आपको पता ही होगा कि कल यानी कि 11 फरवरी को कोर्ट में लखनऊ खंडपीठ में कल सुनवाई होनी है और आगे क्या होना है ये कल सवा दो बजे से सुनवाई के बाद ही सारी बातें स्पष्ट रहेंगी। अब यहाँ पर एक जो अंतिम खबर फ्रेंड्स इस न्यूज़ सेशन की वो ये है कि no age relaxation for upper caste poor, fresh SSC job notification upsets aspirant. यानी कि यहाँ पर जो नया एसएससी का नोटिफिकेशन जारी हुआ है तो उसमें जो, जो अपर कास्ट पुअर हैं यानी कि सवर्ण गरीब जिनको आरक्षण दिया गया है दस प्रतिशत का, तो उसके लिए कोई अपर लेज नहीं बताई गई है। हालांकि शुरू में माना जा रहा था कि जो सुविधाएं ओबीसी को मिलती हैं वही सुविधाएं इन गरीब सवर्णों को मिलेंगी, यानी कि ऐसे वर्ग को जिन्हें अभी तक कोई आरक्षण नहीं मिल पा रहा था। हालांकि अभी इसके बारे में कोई स्पष्ट दिशा निर्देश नहीं है, लेकिन फिर भी नए नोटिफिकेशन में ये चीज़ें न होने से यानी कि एज रिलैक्सेशन न मिलने से अभ्यर्थी काफ़ी अपसेट हैं।
तो फ्रेंड्स, ये थी आज की खबरें और रहिए अपडेट। चैनल को कर, को कर लीजिए सब्सक्राइब अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है। हमारे फेसबुक पेज को बिल्कुल लाइक करना न भूलिएगा, क्योंकि वहाँ पर मैं सबसे पहले सारे अपडेट सारे दिन मैं देता रहता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का हमसे जुड़ने के लिए। माँ सरस्वती की कृपा आप सभी पर बनी रहे। And as always, God bless you all. Have a nice day.